आज हम लाए हैं आपके लिए made in Russia over under कर रिव्यू यह आप अपने सामने देख रहे हैं यह Russian made over under है एक होती है side by side जिसकी left right होती है और एक होती है उपर नीचे जो over under कहते हैं यह Russia की शुरू की over under है जिसके इसके अगर आप देख सकें तो यह Russian दो ट्रिगर वाली over under है जितनी भी आजकल आ रही है उनका एक ट्रिगर है और वह एक ही ट्रिगर से दोनों चेंबर से fire करती ह अब अगर जो अपने सामने देख रहे हैं कि जो Russian weapons होते हैं उनमें खुबसूर्ती बहुत कम होती है और but उनकी reliability level is too high reliability level प्लस इसका जो make होता है Russian weapons का that is very much good यह आप अपने सामने देख सकते हैं कि इस पे कोई खुबसूर्ती नहीं है मगर यह weapon अपना काम बेतरीन किसम का प यह देखें यह ejector over under है और इसका जो model है वो है MPa65 यह Russian MPa65 है और इसका dual ejector प्लस इसके अंदर यह safety की option है कि दर दी भी होती है अगर हम इसके weight के बारे में बात करें तो इसका weight तक क्रीबं 1.5-2kg weight है और यह बहुत ही lightweight use के लिए है और इसका made in Russia यहां नीचे लिखा होता है made in Russia लिखावा है इतर नीचे और इसकी जो दोनों barrels है वो chokes के बगेर हैं इसके इंदर inbuilt chokes हैं वो एक इसमें हम अगर chokes चेक कर नहीं हो तो इस तरह हम अंगली डाल के चेक कर सकते हैं कि जो उपर वाली इसकी चोक होती है वो बायर करना है तो वो कितना थोड़ा से रेंज बढ़ जाती है नीचे और इसी तरह ही सिस्टम होता है इसका यह जो आप सामने आपके है जो रशियन मेड है शॉटगन और यह बड़ी ही light weight easy to carry है और मुझे इसको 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 इस वेपन ने मुझे कोई मसला नहीं दिया अच्छ तक नहीं फेड होई तो यही फर्क है हमारे रश्यन वेपन का के रश्यन कुपसूर्ती कम देते हैं इंग्रेविंग बगेरा कम देते हैं मगर वो कॉलिटी आउट क्लास देते हैं और इसके बट के पीछे जो एक गरिप है यह थोड़ी प्लास्टिक गरिप है तो यह थाज आपके लिए रशियन शॉटगन का रिव्यू ओवर एंडर का इंशाला मिलते हैं आप से दोबारा